अगर इन दिनों आप अपने रूखे सूखे और बेजान बालों से परेशान हैं, बालों में चमक भी ख़त्म हो गई है, तो आज मैं लेकर आई हूँ एक ऐसी Home Remedy जिसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है, बल्कि इसे लगाने के बाद अगर आप अपने बालों को शैम्पू से धो लेते हैं तो बाल सच में बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और silky हो जाएंगे और बालों में चमक आ जाएगी। उम्मीद करूँगी आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आएगा। तो इस Home Remedy को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर दो चम्मच दही लिया है। दही हमारे बालों को काफ़ी ज़्यादा अंदर से मॉइस्चराइज़ करता है, बालों को लंबा और घना बनाने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। इसके अलावा मैंने यहाँ पर एक चम्मच शहद लिया है। शहद खाने के लिए ही नहीं बल्कि हमारे बालों के लिए भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। यह बालों का जो रूखापन है उसे ख़त्म करता है और रूखापन ख़त्म होने की वजह से बालों में चमक आती है। इसके अलावा यहाँ मैंने आधा चम्मच एलोवेरा जेल भी लिया है। एलोवेरा जेल की जितनी तारीफ़ की जाए उतनी ही कम है। ये भी हमारे बालों से जो एक्स्ट्रा तेल है उसे ख़त्म कर देता है, बालों को लंबा और मजबूत बनाता है। तो ये तीनों की तीनों ही इंग्रेडिएंट हमारे बालों पे से ड्राइनेस को ख़त्म करते हैं और बालों को चमकीला और बालों को सॉफ्ट बनाते हैं। तो हमें क्या करना है, अब एक फोक लेना है या फिर कोई चम्मच, उसकी हेल्प से हमें इन तीनों को ही अच्छे से मिला देना है अब ताकि इसका अच्छा सा पेस्ट बन जाए। ये तीनों ही तीनों इंग्रेडिएंट्स हमारे बालों के लिए सच में बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं। ये बालों को मजबूती देते हैं, बालों को रूखापन ख़त्म करते हैं और बालों में चमक लाते हैं। तो एक मिनट के लिए हमें इसे अच्छे से मिला देना है। तो देखिए तीनों के तीनों ही चीज़ें अच्छे से मिल चुकी हैं। और अगर आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा नींबू भी डाल सकते हैं, क्योंकि नींबू भी हमारे सिर से जो खुजली है उसे ख़त्म करता है। तो चलिए अब ये इंग्रेडिएंट से हमारा पेस्ट तैयार हो गया है। अब इसको कैसे यूज़ करना है ये भी मैं आपको बता देती हूँ। तो सबसे पहले अपने आपको अपने बालों में नारियल का तेल या सरसों का तेल, कोई भी तेल लगाना है जो आप अपने बालों में लगाते हैं, और तेल लगाने के बाद फिर आपको इसे अप्लाई करना है। इसे अच्छे से लगाना है बालों में, बालों की जड़ों में और बालों की लेंथ में, और दो घंटे के लिए आपको छोड़ देना है। दो घंटे बाद बालों को आपको शैम्पू से धोना है। अच्छा, अपनी पसंद का कोई भी शैम्पू जो आप यूज़ करते हैं वो यूज़ करना है आपको। ऐसा नहीं है कि कोई पर्टिकुलर शैम्पू है, बस अपने बालों को अच्छे से आपको वॉश करना है। उसके बाद अपने बालों को सुखा लीजिए और सूखने के बाद आप खुद देखेंगे बाल सच में बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएंगे, पहले से बालों में चमक आ जाएगी। आप खुद इसका असर दे सकते हैं। तो जब भी आपको अपने बालों को धोना है तो आप इस Home Remedy को ज़रूर यूज़ कीजिएगा। अगर आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thanks for watching.